सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो स्टूडेंट, आज मैं आपके साथ NCERT की पुस्तक लोकतांत्रिक राजनीति भाग दो कक्षा दस का लेसन नंबर टू संघवाद के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर डिस्कस करने जा रहा हूँ। ये जो प्रश्न उत्तर हैं सीबीएसई की परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, यानी अधिकतर सीबीएसई की परीक्षा में ये प्रश्न जो है बार-बार पूछे जाते हैं और बार-बार आने वाले प्रश्न हैं और आने वाली परीक्षा के लिए भी ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। तो एक एक करके मैं सारे क्वेश्चन जो है आपके साथ में डिस्कस करता हूँ और अगर आपको इन सभी क्वेश्चनों के आंसर जो है डिटेल में देखने हैं तो मैं उसका लिंक जो है, जो मैंने इससे पहले क्लास संघवाद के ऊपर जो अपनी क्लास ली थी उसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उस लिंक पर जाकर आप मेरी संघवाद की क्लास देख सकते हैं और जितने भी ये क्वेश्चन हैं उन सभी क्वेश्चनों के आंसर आपको डिटेल में सारे के सारे आंसर उस वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं बचेगा जिसका आंसर उस वीडियो में ना मिले। तो हम जो है एक एक कर से सारे क्वेश्चनों को डिस्कस करते हैं और सारे क्वेश्चनों को पढ़ते हैं। सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो है कि संघीय व्यवस्था की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो संघीय विशेषता आपको बतानी है तो सबसे पहले तो हम बताएंगे कि संघीय व्यवस्था होती क्या है, कि ऐसी व्यवस्था जहां पर एक से ज़्यादा स्तर की सरकारें होती हैं उसको संघीय व्यवस्था कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर हमारा भारत, भारत में एक से ज़्यादा स्तर की सरकारें हैं, यानी त्रिस्तरीय सरकारें हैं। केंद्र में अलग सरकार है, राज्य में अलग सरकार है और स्थानीय स्तर पर अलग जो है शक्तियों का बंटवारा किया गया है। तो ऐसी व्यवस्था जिसमें एक से ज़्यादा स्तर की सरकारें होती हैं उसको संघीय व्यवस्था कहते हैं। दूसरा अगर मैं इसका एग्जाम्पल दूं कि संघीय व्यवस्था में शक्तियों का बंटवारा संविधान में वर्णित होता है कि किसके पास क्या-क्या अधिकार क्षेत्र होगा, राज्य के पास क्या शक्तियां होंगी और जो है केंद्र के पास क्या शक्तियां होंगी, इन सभी का वर्णन जो है भारतीय संविधान में होता है। संघीय व्यवस्था के अंदर जो एक संविधान होता है जो कि जो है काफ़ी जो है कठोर होता है। और मैं बात करूं कि संघीय व्यवस्था की, कि संघीय व्यवस्था में एक स्वतंत्र न्यायपालिका भी होती है जो कि केंद्र और राज्य के बीच जब कोई विवाद हो जाता है तो उसके विवाद का निपटारा करती है।
संघीय व्यवस्था में जो है संविधान के मौलिक प्रावधानों को कोई एक सरकार अकेले नहीं बदल सकती है। तो ये मैंने संघीय व्यवस्था की कुछ विशेषताएं आपको मैंने बताई हैं। और संघीय व्यवस्था के जो कुछ उदाहरण हैं, जैसे कि भारत और अमेरिका में संघीय व्यवस्था है। भारत में जो संघीय व्यवस्था है वो कनाडा से ली गई है, <clears throat> ली गई है संघीय व्यवस्था। अब हम बात करते हैं प्रश्न नंबर दो की। प्रश्न नंबर दो की संघीय व्यवस्था तथा एकात्मक शासन प्रणालियों का अर्थ समझाते हुए उनके बीच प्रमुख अंतर उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। यानी संघीय व्यवस्था और एकात्मक व्यवस्था में आपको अंतर बताना है। तो जैसे कि मैंने अभी आपको विशेषता बताई संघीय व्यवस्था की, कि ऐसी व्यवस्था जिसमें एक से ज़्यादा स्तर की सरकारें होती हैं उसको संघीय व्यवस्था कहते हैं, और जहाँ पर एक स्तर की सरकारें होती है उसको एकात्मक शासन व्यवस्था कहते हैं। संघीय व्यवस्था के अंदर जो है, संघीय व्यवस्था के अंदर शक्तियों का बंटवारा होता है, और जबकि एकात्मक शासन व्यवस्था के अंदर जो है शक्तियां जो हैं केंद्र के अंदर निहित होती हैं। हम बात करें कि संघीय व्यवस्था जो है, संघीय व्यवस्था के अंदर जो है केंद्र और राज्य के पास अलग शक्ति होती है, केंद्र के पास अपनी अलग शक्ति होती है, जबकि एकात्मक शासन व्यवस्था में केंद्र ज़्यादा शक्तिशाली, ज़्यादा पावरफुल होता है। अब बात करते हैं कि इनके उदाहरण की, तो संघीय व्यवस्था के जो उदाहरण हैं, भारत है और बेल्जियम है, अमेरिका है, स्विट्ज़रलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, ये सारे के सारे जो देश हैं, स्पेन है, ये सारे संघीय व्यवस्था वाले देश हैं। और बात करें एकात्मक व्यवस्था की, तो श्रीलंका के अंदर एकात्मक व्यवस्था है, तो हम ये अंतर लिख सकते हैं। हम बात करते हैं प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन है कि भारत की भाषा नीति का वर्णन कीजिए। भारत की जो भाषा नीति है इसका हमें वर्णन करता है, वर्णन करना है। तो भारतीय संविधान में जो भारतीय संविधान है, भारतीय संविधान की जो अनुसूची है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भारत की बाईस भाषाओं का वर्णन है। और भारत के अंदर अलग-अलग संस्कृति वाले, अलग-अलग भाषा बोलने वाले लोग रहते हैं। लगभग 40% लोग जो हैं भारत के अंदर हिंदी बोलते हैं, लेकिन भारत ने हिंदी को राष्ट्रीय भाषा का दर्जा नहीं देकर जो है हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया है। हिंदी जो है हमारी राजभाषा है और अन्य 21 भाषाओं को भारत ने जो है अनुसूचित भाषाओं का दर्जा दिया है। कुल मिलाकर भारत के अंदर 22 भाषाएं हैं, जिसका वर्णन हमारे भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संघीय व्यवस्था के गठन और कामकाज के लिए दो महत्वपूर्ण चीज़ें क्या हैं। तो संघीय व्यवस्था के गठन और कामकाज के लिए जो दो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, सबसे पहले जो चीज़ है वो है सत्ता का बंटवारा और नंबर दो है नियमों पर सहमति। ये दोनों चीज़ें महत्वपूर्ण हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है सत्ता का विकेंद्रीकरण किसे कहते हैं और विकेंद्रीकरण की दिशा में उन्नीस सौ बानवे में क्या कदम उठाए। सबसे पहले बात करते हैं कि सत्ता का विकेंद्रीकरण कहते किसे हैं। कि जब सत्ता का विकेंद्रीकरण की हम पहले डेफिनेशन बता दें, जब जो है केंद्र और राज्य से, यानी केंद्र से और राज्य से शक्तियां जो हैं किसको दे दी जाती हैं, स्थानीय सरकार को दे दी जाती हैं। यानी जब केंद्र और राज्य सरकार से शक्तियां लेकर स्थानीय सरकार को दे दी जाती हैं तो उसको सत्ता का विकेंद्रीकरण कहते हैं। अब उन्नीस सौ बानवे में विकेंद्रीकरण को लेकर क्या-क्या कदम उठाए गए थे कि एक तो स्थानीय सरकार को ज़्यादा शक्तिशाली बना दिया गया था, दूसरा हर पाँच साल के बाद चुनाव कराने तय किए गए थे कि हर पाँच साल के बाद जो है चुनाव होंगे, और एस सी एस टी के लिए सीटें आरक्षित की गई थी, महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित की गई थी, और हर राज्य में पंचायत नगरपालिका का चुनाव कराने के लिए राज्य चुनाव आयोग का गठन किया गया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं कि स्थानीय सरकार के महत्व का वर्णन कीजिए। देखो, भारत जैसे एक विशाल देश में स्थानीय सरकार का बहुत ही ज़्यादा महत्व है, क्योंकि भारत विविधताओं वाला देश है और बहुत ही बड़ा देश है। यहाँ पर स्थानीय सरकार का और भी ज़्यादा महत्व बढ़ जाता है, क्योंकि देखो हर क्षेत्र की, हर एरिए की जो अपनी अलग प्रॉब्लम होती है, उनकी जो है इस यानी केंद्र की अलग समस्या है, राज्य की कोई अलग समस्या है, और जो स्थानीय गाँव हैं गाँव की कोई अलग समस्या है, यानी तो हर किसी की अलग-अलग समस्याएँ हैं। इन समस्याओं के लिए स्थानीय सरकार, इन समस्याओं का निपटारा करने के लिए स्थानीय सरकार का होना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और स्थानीय सरकार से जो है जनता, स्थानीय सरकार का एक और महत्व है, इससे जो जनता जो है इसमें जनता सीधी भागीदार हो जाती है, यानी इसमें जनता की भागीदारी सुनिश्चित हो जाती है और ये ज़्यादा लोकतांत्रिक भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं कि स्थानीय शासन वाली कौन-कौन सी संस्थाएँ शहरों में काम करती हैं। स्थानीय शासन वाली कौन-कौन सी संस्थाएँ शहरों में काम करती हैं? तो दो संस्थाएँ शहरों में काम करती है, एक है नगर पालिका और दूसरी है नगर निगम। छोटे शहरों में नगर पालिका काम करती है और बड़े शहरों में नगर निगम काम करती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आते हैं कि नगर निगम के प्रमुख को क्या कहते हैं? तो नगर निगम के प्रमुख को मेयर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में केंद्र व राज्यों के बीच शक्तियों का बंटवारा किस प्रकार से किया गया है? तो भारतीय संविधान में केंद्र व राज्यों के बीच जो शक्तियों के बंटवारे को लेकर भारतीय संविधान की जो अनुसूची, जो सातवीं अनुसूची है, उसमें जो है केंद्र तीन अनुसूचियां दी गई हैं, जिसमें जो है कि जो है तीन सूचियां बताई गई हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। जो जो संघ सूची के विषय हैं, संघ सूची के विषय पर केंद्र सरकार को कानून बनाने का अधिकार दिया गया है और राज्य सूची के विषय पर राज्य को कानून बनाने का अधिकार दिया गया है और समवर्ती सूची पर राज्य और केंद्र दोनों कानून बना सकते हैं। तो इस प्रकार जो है वहाँ पर इन्होंने शक्तियों का बंटवारा किया है। संघ सूची के अंदर जो है पहले 97 विषय थे। मैं आपको बता दूं कि संघ सूची में पहले 97 विषय थे जो कि बढ़ाकर अब 100 कर दिए हैं। और राज्य सूची के अंदर पहले हमारे जो थे छियासठ विषय थे जो कि अब घटाकर जो थे इकसठ कर दिए गए हैं राज्य सूची में। समवर्ती सूची के अंदर पहले 47 विषय थे जो कि अब हमारे कितने विषय हैं, बावन विषय इसके अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंचायत समिति का गठन कैसे होता है, यानी जो हमारी पंचायत समिति है इसका गठन कैसे होता है। तो कई ग्राम पंचायतों को मिलाकर पंचायत समिति का गठन होता है। कई ग्राम पंचायतों को मिलाकर पंचायत समिति का गठन होता है। तो इस प्रकार मैंने संघवाद चैप्टर के सीबीएसई की परीक्षा में आने वाले प्रश्नों को डिस्कस किया है। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और इन सभी को अगर आपको डिटेल में आंसर जानने हैं तो मैं इस जो मैंने चैप्टर समझा रखा है संघवाद, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप उस लेसन को अच्छे से देखना, इन सभी के आंसर आपको उसके अंदर और भी जो है डिटेल में मिल जाएंगे। और ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और इन क्वेश्चनों को आपको बहुत अच्छे से तैयार करना है। ठीक है, मैं आशा करता हूँ कि मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।